चलो आज जैसे हम ट्राइब्स पढ़ रहे हैं, इसमें हम इन सभी चीज़ों पे हम्म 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 हम्म। आज इन्हीं चीज़ों पे बात करेंगे हम, ठीक है? जैसे हम बात कर रहे हैं आज ट्राइब्स की एंड नोमेडिक्स की, है ना? चैप्टर कौन सा है हमारा? चैप्टर फाइव है NCERT का, ठीक है? इसमें हम देखेंगे कि मतलब कि किस तरीके से समाज में परिवर्तन हुआ, कुछ ट्राइब्स ऐसी हुई जो मतलब कि पावरफुल होती चली गई, है ना? उन्होंने किस तरीके से आगे चल के वे मतलब कि जाति व्यवस्था में वे ट्राइब से जाति में परिवर्तित हो गई, है ना? कुछ ट्राइब्स ऐसी हुई जो इवन राजपूत के समतुल्य हो गई, है ना? जो राजपूतों के समतुल्य आगे खड़ी हो गई अपने पावर, उसके अपने पावर वगैरह इन सब के चलते, है ना? और कुछ ट्राइब्स ऐसे हुई, खासकर हम ट्राइब्स को क्यों जानते हैं? हम ट्राइब्स को इसलिए जानते हैं कि जो उनका कल्चर होता है, ठीक है, उनका कल्चर हो गया, उनकी लैंग्वेजेस हो गई, है ना, वो सब कुछ कहीं ना कहीं हमसे डिफरेंस डिफरेंट होता है एकदम, है ना, बिल्कुल डिफरेंट होता है एकदम, वो अलग ही एकदम अलग रहना पसंद करते हैं, है ना। जंगल्स में उनकी जो जो उनकी रोजी रोटी होती है, जो उनका मतलब कि रोज का रोजमर्रा का मतलब वो क्या कहते हैं उसे, जो भी कहते हैं, वो जंगल पे निर्भर होता है, एग्रीकल्चर पे निर्भर निर्भर होता है। हाँ, वो सब जंगल पे, एग्रीकल्चर पे, इन सब चीज़ों पे निर्भर होती है, ठीक है। और आ, आप लोग क्या समझते हैं, मतलब कि क्या डेफिनेशन है इसकी, ट्राइब्स की? ट्राइब्स एंड शेड्यूल्ड ट्राइब्स में क्या डिफरेंट है, क्या डिफरेंस है, इस सबको स्टार करके नोट करो, क्योंकि इस चैप्टर को शुरू करने से पहले मतलब कि स्टार करके इसलिए नोट करवा रहा हूं ताकि कल को आपको कहीं इस ये चैप्टर का टॉपिक नहीं है ये, मैं सिर्फ और सिर्फ ये समझाना चाह रहा हूं कि ट्राइब्स में और शेड्यूल्ड ट्राइब्स में क्या फर्क है, है ना, ताकि आप लोगों को कल पॉलिटी में भी कोई आंसर क्वेश्चन पूछ ले कि what is the difference between tribes and scheduled tribes, तो आप उसे डिस्क्राइब कर सको कि क्या चीज़ है ये। Difference between tribes and scheduled tribes.
शेड्यूल का मतलब क्या होता है? What is the meaning of schedule? Schedule का मतलब होता है लिस्ट, ठीक है ना, कि मतलब मैं बोल रहा हूं कि इस चीज को शेड्यूल, शेड्यूल्ड कर दीजिए, मतलब लिस्ट होता है शेड्यूल का मतलब। और ट्राइब्स, ट्राइब्स का मतलब होता है, ट्राइब्स का अर्थ होता है कबीला, ठीक है। और कबीला किसे कहेंगे हम? कबीला कहेंगे जिनका सेम, जिनका सेम ट्रेडिशन हो, ठीक है, सेम लैंग्वेज हो, ठीक है, अब हिंदी में लिख लीजिए इसको, मतलब कि एक भाषा है ना, एक भाषा और एक ट्रेडिशन को क्या कहेंगे हिंदी में? एक भाषा और एक मतलब कि रीति रिवाज, संस्कृति, एक संस्कृति एक रीति रिवाज, ठीक है। और जो टाउन्स और सिटीज से दूर रहते हो, है ना, ठीक है ना। नोट कर लिया आपने? तो नोट कर लो इस फ्लो चार्ट को। और शेड्यूल ट्राइब्स क्या होता है? What is a scheduled tribes? क्या? जंगल्स, फॉरेस्ट्स। क्या? सेम लैंग्वेज होगी, मतलब किसी भी ट्राइब की एक लैंग्वेज नहीं हो सकती ना। मतलब अब हम नॉर्मल कल्चर में ही देख ले, अब हम यहाँ हिंदी बोल रहे हैं, गुजरात में जाते हैं वहाँ गुजराती बोलते हैं। अब ऐसे ही अगर हम गोंड जनजाति में तो वो अपनी लैंग्वेज यूज कर रहे होगे, खासी में जाएंगे वे अपनी लैंग्वेज यूज कर रहे होगे, मतलब सेम लैंग्वेज है ना। अब जैसे हम बात करें इसकी शेड्यूल ट्राइब्स की, शेड्यूल ट्राइब्स क्या चीज होती है? शेड्यूल ट्राइब्स वे होती है जो शेड्यूल्ड हो, लिस्टेड, जो शेड्यूल्ड ट्राइब को लिस्ट कौन करता है, मतलब कि किसके पास अधिकार है कि जो ये बताएगा कि हाँ आप शेड्यूल्ड ट्राइब से है या फिर ये शेड्यूल्ड ट्राइब से है, कौन बताएगा इस चीज को? इस चीज को बताएगा राष्ट्रपति, ठीक है ना। भारत का राष्ट्रपति इस चीज को घोषित करेगा कि हाँ ये जो ट्राइब्स है शेड्यूल्ड है, ठीक है ना। शेड्यूल्ड मतलब लिस्टेड, ठीक है, जो चीज लिस्ट में हो अ, उसे लिस्टेड किया जाता है कि भाई वे लोग, मतलब एक ट्राइब क्या चीज है? ट्राइब ये चीज है कि जो अन्य समाज से कहीं ना कहीं कटी फटी हो, उनका अलग कल्चर हो, ठीक है। अब शेड्यूल्ड क्या है, बहुत सी ट्राइब तो ऐसी है जो भाई हमें देखने को मिल जाती है, है ना, जैसे कि गोंड हो गई, ये सब हो गई, मतलब इन सब का हमें पता है कि हाँ ये लोग ट्राइब्स थे, लेकिन सर्वे हुआ है ना, और फिर सर्वे हुआ और ये क्या बोलते कमीशंस का गठन हुआ, वहाँ से हमें पता चला कि अच्छा ये लोग भी सेम ट्रेडिशन फॉलो करते हैं, ये भी इसी वंश से है, ये भी इसी मतलब कि एक ही फैमिली ट्री है इन लोगों का। तो मतलब कि उन लोगों ने अपनी लिस्ट तैयार की, उन्होंने राष्ट्रपति को दिखाया, तो वहाँ से उसने उन्हें लिस्टेड कर दिया। मतलब कमीशंस का गठन होता है और कमीशंस के गठन के बाद इनको लिस्ट किया जाता है। समझ में आया आप लोगों को, है ना। और अगर हम बात करें, बस इसका इतना मतलब है लिस्टेड, जो गवर्नमेंट के ऑफिशियल रजिस्टर्स है, श्वेत पत्र है, उसके अंदर लिस्टेड हो, ठीक है ना। इसको लिख लीजिए एक अलग से कॉलम बना के, मतलब ट्राइब्स हो गया कबीला, जो एक ट्रेडिशन एक लैंग्वेज फॉलो करता हो, ठीक है, और जंगलों में टाउन से दूर रहता हो। ये तो इसकी हो गई, मतलब कि कहीं ना कहीं एक तरीके से वर्ल्ड वाइड जो इसकी डेफिनेशन है ट्राइब्स की, ये वर्ल्ड वाइड डेफिनेशन है ट्राइब्स की, है ना। और अब बात लोकुर, लोकुर समिति का गठन हुआ था एक, लोकुर समिति, इस जो लोकुर समिति का गठन हुआ था इसमें बताया गया है कि ट्राइब्स की कोई भी एक परिभाषा नहीं हो सकती, कोई भी एक परिभाषा नहीं हो सकती।
मतलब कि ट्राइब्स को एक डेफिनेशन के अंदर हम रख ही नहीं सकते कि ये ट्राइब्स है। सीधा अर्थों में ये मतलब है। क्योंकि वर्ल्ड वाइड जो है, वर्ल्ड में कहा गया है कि ट्राइब्स जो है, ट्राइब्स हुई है जो जंगलों से दूर रहती, जंगलों में रहती हो, टाउन्स में ना रहती हो। ये तो होगी जो एक वर्ल्ड वाइड डेफिनेशन है सिंपल सी। लेकिन भारतीय परिप्रेक्ष्य में बहुत से समाजशास्त्री ऐसे हुए हैं जिन समाजशास्त्रियों ने ये कहा है कि जो ट्राइब्स है, ट्राइब्स वे है जो विकास के दौरान, मतलब जब सभ्यता का विकास हो रहा था उस दौरान जो लोग पीछे छूट गए, जिन लोगों ने सामाजिक मूल्यों का, जिन लोगों ने सामाजिक उनका क्या बोलते हैं नियमों का ना मान करके अपने ही नियम बनाए, उन्हीं के दो, उन्हीं को फॉलो किया, तो वे लोग जो पिछड़ गए कहीं ना कहीं अन्य समाज के द्वारा, तो वे लोग ट्राइब्स है। जो हमारे कुछ भारतीय शास्त्री हुए उन्होंने ये चीज कही है। लेकिन जो इंटर, जो एक वर्ल्ड वाइड डेफिनेशन है वो ये चीज कहती है। तो दोनों लोगों, दोनों चीजों में आपस में वे है ना, कॉन्ट्राडिक्शन है, है ना। तो इसी कॉन्ट्राडिक्शन के कारण लोकुर समिति का गठन हुआ था और उसने एक चीज कही कि ट्राइब्स की कोई भी एक परिभाषा नहीं हो सकती, है ना। इन सबको स्टार करके नोट करते चलिए आप। लोकुर ही है इसका नाम। आर्टिकल नंबर 344 में हमें पता चलता है, आर्टिकल नंबर 344 में शेड्यूल्ड ट्राइब्स की डेफिनेशन। नहीं, ये मैं इसकी वजह से कर रहा था ना, इसके ऊपर कोई नहीं। अच्छा, आर्टिकल नंबर 344 में हमें एसटी शेड्यूल्ड ट्राइब की डेफिनेशन, मतलब परिभाषा, है ना। 344 में पता चलता है कि मतलब एसटी किसे कहा जाता है। और आर्टिकल नंबर 333, 330 में हमें पता लगता है, आर्टिकल नंबर 330 में हमें पता चलता है कि उसमें लोकसभा में इनका वो आरक्षण, एस सी एस टी का आरक्षण आर्टिकल नंबर 333 में, वो 330 में, सॉरी, ठीक है ना, 330, 330 बोले। ये नोट कर लिया आप लोगों ने इतनी चीज? रफ कर दूं इसको?
इन सब चीज़ों को एक बॉक्स में डाल लो आप, है ना? यहाँ से अब नीचे से शुरू करेंगे हम अपने चैप्टर को अब, ठीक है ना? अभी मैंने आपको बता दिया, अब आप लोगों से कोई पूछे अगर कि ट्राइब्स क्या चीज़ है, शेड्यूल्ड ट्राइब्स क्या चीज़ है, आप बता दोगे ना? एक बार मुझे बता दो यही चीज़ कि ट्राइब्स क्या चीज़ है। शेड्यूल्ड ट्राइब्स समझ में नहीं आया आपको? शेड्यूल्ड, हाँ, जो लिस्टेड है। देखो एक बार फिर से सुन लो, जो ट्राइब्स है, ट्राइब्स क्या चीज़ है? ट्राइब्स वे चीज़ है जो एक लैंग्वेज, एक एक संस्कृति उसको फॉलो करते हैं। ट्राइब्स का मतलब है कबीला, है ना? और जो मतलब कि हमारी लोकल टाउन सिटीज इनसे दूर रहते हैं, है ना? और शेड्यूल्ड ट्राइब्स का क्या मतलब है? शेड्यूल्ड का मतलब है लिस्टेड, लिस्टेड कबीले, जो गवर्नमेंट की लिस्ट में, गवर्नमेंट के ऑफिशियल पेपर्स में लिस्टेड है, वे लोग, वे हो गई शेड्यूल्ड, लिस्टेड। और लिस्ट होने का क्या तरीका है? मतलब समितियों का गठन होता है, सर्वे होते हैं, जनगणना होती है, उसके द्वारा उनको चयनित किया जाता है कि अच्छा अभी मान लो अभी तक दस ट्राइब्स थी फॉर एग्जाम्पल, अब अगली जनगणना में हमें पता लगता है कि नहीं एक और ट्राइब है, हाँ, या फिर ये विलुप्त हो चुकी है, तो क्या होगा, गवर्नमेंट के लिए फिर एक समिति का गठन होगा, वो राष्ट्रपति को अपना वो भेजेगी निवेदन, है ना? तो फिर राष्ट्रपति फिर उस ट्राइब को शेड्यूल्ड घोषित कर देगा, मतलब लिस्ट लिस्टेड कर देगा, और उससे फिर उसके आरक्षण में आरक्षण मिलेगा, ठीक है, बहुत से एक्स्ट्रा अधिकार मिलेंगे, ठीक है, मतलब ये सब फायदे वो मिलते हैं। फिर अगर वो लिस्टेड नहीं है, कहीं जंगलों में खोई हुई है, तो उसे फिर कुछ भी फायदा नहीं है, है ना, वो फिर ट्राइब ही होगी। आ गई ना समझ? अब कोई प्रॉब्लम अभी भी है? क्या प्रॉब्लम है? हाँ हाँ, लिस्टेड मतलब कि सपोज करो, सपोज करो एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता रहा हूँ कि ये भाई हो गया, ये भाई हो गया और आपके साइड वाला हो गया, ठीक है। इन तीनों को तो मैं जानता हूँ, मैंने इन तीनों का नाम रजिस्टर में चढ़ा लिया, लेकिन मैंने आपको आज से पहले कभी देखा नहीं था, है ना। या तो आप शायद कहीं पीछे बेंच के नीचे बैठे रहते होगे, है ना, या फिर क्लास में आते ही नहीं होगे, मैंने आपको कभी देखा नहीं, तो मैं आपका नाम जानता नहीं, मैं आप उसमें अपने रजिस्टर में लिख तो नहीं सकता ना। लेकिन एक दिन क्या होता है, मान लो ये भी शेड्यूल्ड है, ये भी शेड्यूल्ड है, ये भी शेड्यूल्ड है, मतलब तीनों के नाम लिस्टेड है मेरे रजिस्टर में। शेड्यूल का मतलब लिस्टेड, और आप हो सिर्फ़ और सिर्फ़ टी ट्राइब, एक ट्राइब। आप किसी दिन अंदर आते हो, आपकी नज़र मेरे ऊपर पड़ती है, मैं आपको देखता हूँ तो मैं आपका नाम भी फिर अपने रजिस्टर में लिख लेता हूँ। मतलब अब आप क्या हो गए हो? आप भी शेड्यूल्ड हो गए हो, लिस्ट में आ गया आपका नाम भी। मतलब जो भी ट्राइब्स, जिनका ट्राइब्स का भी नाम लिस्ट के अंदर आ जाएगा गवर्नमेंट की, राष्ट्रपति हाँ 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 वो हो जाएगी शेड्यूल्ड ट्राइब्स, ठीक है ना? आगे समझ में? अब हम बात करते हैं अपने चैप्टर के बैकग्राउंड के बारे में। नहीं, इनका सब कुछ अलग होता है, इसमें हम इंटरफेयर नहीं कर सकते। हाँ हाँ सब कुछ अलग होता है, इसमें हम इंटरफेयर नहीं कर सकते कुछ मामलों को छोड़ के। अब जैसे यहाँ पे अभी मणिपुर में चल रहा है जयंतिया और उसके बीच में, तो अब वो मामला ऐसा है उसमें हमें इंटरफेयर करना पड़ेगा। लेकिन जो इनके इंटीरियर इंटरनल मामले होते हैं, जैसे कि मान लो इनके मैरिजियल, जो इनके मैरिज होती है, मैरिज हो गई है ना, कोई फेस्टिवल्स हो गए इनके, तो उसमें हम इंटरफेयर नहीं कर सकते। अब जैसे मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊँ, यह यहाँ पे गुजरात के अंदर भील जनजाति में, गुजरात में इन सब क्षेत्रों में गोल गधेड़ो होता है एक चीज़, बहुत मज़ा आएगा आप लोगों को इस सुनने में। गोल गधेड़ो शादी होती है, शादी का एक प्रक्रिया होती है, उसमें क्या होता है, उसमें जो लड़कियाँ औरतें हैं, लड़कियाँ होती है, बीच में एक नारियल रखती है, उसके चारों तरफ़ गोला बनाती है और बाहर से एक लड़का आएगा, वो लड़का अंदर घुसने की कोशिश करेगा उसके, नहीं पड़ोस के गाँव से या फिर उससे, जैसे उन्होंने ऐसे एक ऐसे एक गोल घेरा बना लिया, यहाँ पे बीच में नारियल रख दिया, मतलब जो दूसरे गाँव से होगा। हाँ हाँ हम्म। अब जैसे ये लड़का हो गया, अब ये क्या करेगा, चारों तरफ़ से इसे लड़कियों ने कवर कर लिया है नारियल को, है ना। अब ये लड़का इनकी चेन तोड़ के इसके अंदर घुसने की कोशिश करेगा, है ना, इसके अंदर घुसने की कोशिश करेगा और यहाँ से नारियल को उठाएगा ये। अगर ये चेन तोड़ के इसके अंदर घुस जाता है और नारियल को उठा लेता है, तो फिर ये अपनी मनपसंद लड़की को चुन सकता है। हाँ हाँ, तो फिर ये अपनी मनपसंद लड़की को चुन सकता है उनमें से कि मैं इसके साथ शादी करूँगा। ऐसी ऐसी चीज होती है। और एक होता है हट विवाह। हट विवाह में क्या होता है, हट विवाह गोल गधेड़ो, हाँ गोल गधेड़ो, नोट कर लो, करते हो तो काम आएगा। भील जनजाति, भील जनजाति, भील जनजाति के अंदर होता है।
और एक चीज और है इंटरेस्टिंग, जैसे खासी जनजाति है, खासी, उसके अंदर पैट्रियार्कल होने के बजाय वे मैट्रियार्कल होते हैं। मतलब जो उसके अंदर, मतलब एक तरीके से जैसे हम पैट्रियार्कल है हमारे अंदर, जो घर का मेन मुखिया होगा आदमी होगा, उसी की सारी प्रधानता होगी, वही घर का प्रधान होगा। लेकिन इसमें खासी में क्या होता है, खासी में होता है माता की प्रधानता, मतलब जो घर की फीमेल होगी वो प्रधान होगी। उसमें शादी करके भी आपको उसके घर जाना होगा लड़की के, ना कि लड़की आपके घर आएगी। हाँ, हमेशा के लिए। इसी वजह से ट्राइब्स को बिल्कुल ही अलग, अब हमारे समाज में तो नहीं होती ना ये चीजें, ये उन्हीं के समाज में है, तो यही चीज उन्हें हमारे से और हमसे डिफरेंट बनाती है है ना। इन्हीं चीजों की वजह से हम डिफरेंट है, वे डिफरेंट है। ठीक है, अब बात करते हैं हम बैकग्राउंड की। ये हमारा जो खास करके जो मध्य भारत का क्षेत्र है ना, मध्य भारत हो गया और कुछ ऊपरी मध्य भारत हो गया, मतलब राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, इस वाले क्षेत्र में, पर्टिकुलर एक क्षेत्र में नहीं, पूरे इस क्षेत्र में। हाँ हाँ, मतलब जो भी इस जनजाति में, भील जनजाति में जितने भी हो गए, वे उन सब के अंदर यही प्रथा होती है। ठीक है ना। अब जैसे हम बैकग्राउंड की बात करते हैं, क्या हो रहा था भाई, अगर हम बात करते हैं बैकग्राउंड की, तो बहुत से साम्राज्यों का उदय हुआ है है ना। अगर हम एंशियंट से लेके अभी तक की बात करें, मतलब कि वैदिक काल से लेके अगर हम मुगल काल तक की बात करें, तो बहुत से साम्राज्यों का उदय हुआ। साम्राज्यों का उदय, ठीक है, ठीक है ना। अब इसमें क्या होगा, एक तो होगा प्री मेडिवल, ठीक है, फिर होगा दिल्ली सल्तनत और फिर मुगल। दिल्ली सल्तनत और ये मुगल्स। हम यहाँ से बात करते हैं अगर प्री मेडिवल प्री मेडिवल मतलब जैसे जहाँ पे ये मैंने आप लोगों को बताया था, जैसे चोलों का साम्राज्य का उदय हुआ, ठीक है, चोल आए, फिर ये राष्ट्रकूट्स आए, है ना, और फिर दिल्ली सल्तनत शुरू हुई, है ना, फिर मुगल्स आए। तो इन सब तीनों चीज़ों में क्या हुआ, जब कोई भी एक नया राज्य का गठन होगा, है ना, कोई भी एक नए राज्य का गठन होगा तो भाई उसमें उसके कल्चर में डिफरेंस आएगा, आर्ट एंड कल्चर हो गया उसका, ठीक है, आर्किटेक्चर चीज़ें हो गई, उसकी इकोनॉमी हो गई, सब चीज़ों में कुछ ना कुछ हमें देखने को मिलेगा। तो तो हमें इसमें क्या देखने को मिला, न्यू डेवलपमेंट्स, न्यू डेवलपमेंट्स, और किन किन चीज़ों में, आर्ट्स में, कल्चर में, इकोनॉमी में, ठीक है, और इवन मार्केट्स में, ठीक है। जो हम ये डिफरेंस, जो ये भी मतलब कि जो भी ये न्यू डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, है ना, इनसे क्या हो रहा है, इन सब की वजह से हो रहा है टाउन्स का डेवलपमेंट, मतलब शहरी क्षेत्रों का डेवलपमेंट, ठीक है ना, शहरी क्षेत्रों का डेवलपमेंट हो रहा है, टाउन्स का। और जो हमारा हैंडीक्राफ्ट होता है, हैंडीक्राफ्ट का क्या हो रहा है, हैंडीक्राफ्ट का हो रहा है नाश, मतलब हम इसे डिनोट कर देंगे इससे, हैंडीक्राफ्ट लगातार नीचे जा रहे हैं, हाँ, हस्तकला, क्योंकि भाई जैसे जैसे नए डेवलपमेंट्स हो गए, जैसे जैसे मांग बढ़ेगी मार्केट में, इकोनॉमी का सीधा सा नियम है, जैसे जैसे मांग बढ़ेगी तो प्रोडक्शन भी बढ़ाना पड़ेगा, और प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए नई इंडस्ट्रीज का गठन होगा, और फिर वो जो नई इंडस्ट्रीज़ होगी, उसके लिए वो गाँव में तो डेवलपमेंट डेवलप होगी नहीं वे। अब मान लो अगर आज मुझे दस सोल की ज़रूरत है तो शायद आप लोग अपने हाथों से ही बुन के मुझे दे दो। लेकिन कल को मैं आपको कहता हूँ कि मुझे सौ सोल की ज़रूरत है या हज़ार सोल की ज़रूरत है तो आप लोगों को अपनी एक इंडस्ट्री डेवलपमेंट करनी पड़ेगी। और वो इंडस्ट्री डेवलप करने के लिए आप लोगों को कहीं एक मतलब उसमें वो भी रखने पड़ेंगे, मजदूर भी रखने पड़ेंगे, है ना? और जो है मजदूर हो गए, वे ही मजदूर आपको कहीं बसाने भी पड़ेंगे कॉलोनीज में, ठीक है? और धीरे धीरे जब वहाँ पे कॉलोनीज होगी तो वहाँ पे मार्केट भी डेवलप होगा। जब वो मार्केट डेवलप होगा तो वो धीरे धीरे एक टाउन का रूप ले लेगा। अब मजदूर कहाँ से आएँगे? मजदूर आप लाओगे गाँव से। गाँव से मजदूर आएँगे तो फिर गाँव का क्या होगा? नाश होगा और टाउन्स का विकास होगा। समझे ना? मतलब जैसे जैसे ये सब आए, नए डेवलपमेंट्स हुए, इकोनॉमी में हुए, आर्ट्स में हुए, कल्चर में हुए, मार्केट्स में हुए, है ना? तो फिर क्या हुआ? इसमें हमें दो चीज़ें देखते हैं। कभी भी किसी भी समाज के, मिटा दो इसको, रब कर दूँ? हो गया ना? हो गया? बनाया नहीं आपने? अच्छा बनाओ। ए? हाँ न्यू डेवलपमेंट्स। समझ आ रहा है? अच्छे से आ रहा है ना समझ में? अलग अलग मेंशन कर लेना दोनों चीज़ों को, जो चीज़ मैंने पहले बताई है है ना? अब हम यहाँ से चैप्टर को बिल्कुल शुरुआत से शुरू कर रहे हैं। वो चीज़ मैंने आपके एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बता दी थी। कौन सा ये? हाँ ये टाउन डेवलपमेंट है और ये हैंडीक्राफ्ट का नीचे को वो करके मतलब इसका हास है। इंडस्ट्री इंडस्ट्रीज़ का डेवलपमेंट हो गया था ना फिर? हम्म। क्या प्री मेडिवल का? प्री मेडिवल पीरियड है भाई वो जो हम मध्यकालीन भारत से पहले देखते हैं, है ना? मध्यकालीन भारत से पहले हम क्या देखते हैं? मध्यकालीन भारत से पहले हम देखते हैं कि कुछ राज्यों का उदय हुआ, जैसे, है? प्राचीन काल हो गया, जैसे प्राचीन काल के हम बात करते हैं अशोका, गुप्ता, ये सब हो गए प्राचीन काल। लेकिन गुप्ता डायनेस्टी के बाद हम देखते हैं कि जो हमारा प्राचीन काल है, गुप्ता और ये क्या बोलते हैं इनके, वर्धन वर्धन डायनेस्टी के बाद देखते हैं हम, वो जो उत्तर गुप्त काल था ना हमारा, मतलब जब गुप्त काल समाप्त होने लग रहा था, जो उसके आने वाले वे थे, मतलब कि उसके जो शासन पे दावा ठोक रहे थे अपना, जैसे हम क्या बोलते हैं वर्धन काल को देखते हैं, जो वर्धन काल के बाद कुछ वो शुरू हुई है ना, मतलब उसके खंडरों पे गुप्त साम्राज्य के खंडरों पे जो छोटे छोटे स्टेट्स खड़े हुए हैं फिर, हम उसको बोलते हैं प्री मेडिवल पीरियड। हाँ। और उसके अंदर जैसे हम देखने को, हमें देखने को मिलते हैं राष्ट्रकूट्स, पल्लव्स, है ना, पंड्यास, चोल्स, चेर्स, है ना। संगम काल जो है, हम मोस्टली संगम काल को किससे डिनोट करते हैं? हम संगम काल को डिनोट करते हैं जो हमारा एंशियंट काल था, एंशियंट काल को मतलब प्री मेडिवल में खासकर उसको डिनोट करते हैं, क्योंकि हम देखते हैं जो समुद्रगुप्त था, समुद्रगुप्त को नेपोलियन कहा गया है भारत का, है ना, भारत का नेपोलियन कहा गया है। उसने तकरीबन तकरीबन पूरे भारत पे ही कब्जा कर लिया था, वो इससे नर्मदा रिवर से नीचे तक पहुँच गया था। लेकिन जैसे ही इसका गुप्त साम्राज्य टूटता है, इसका विघटन होता है गुप्त साम्राज्य का, तो उसके ऊपर जिन नए स्टेट्स का डेवलपमेंट हुआ, जो नए स्टेट्स खड़े हुए उस पर, उनको हम कहते हैं प्री मेडिवल पीरियड के अंदर जो आते हैं। ठीक है ना, समझ आया आप लोगों को? कोई दिक्कत आ गया ना? सीधी साधारण भाषा में बताया बिल्कुल। इसे कर दूं रब, अब हो गया, उससे पूछना हो गया। देखो, जब भी हम किसी के डेवलपमेंट की बात करते हैं, चाहे वो सोसाइटी का डेवलपमेंट हो, है ना, चाहे वो किसी का एजुकेशनल डेवलपमेंट हो, चाहे वो किसी का फिजिकल डेवलपमेंट हो, वो हमेशा बराबर नहीं होता है, है ना। मान लो शायद ऐसा हो सकता है कि आपको ज़्यादा समझ आ रहा हो, आपको कम समझ आ रहा हो, है ना। तो जब भी हम डेवलपमेंट की बात करते हो, कभी भी बराबर नहीं होता है, वो हमेशा उसके बीच में एक डिफ्रेंसिएशन होती है कि इधर ज़्यादा हो गया, इधर कम हो गया। तो जिस चीज को हम देखते हैं यहीं पे, जो मैंने आपको पहले बताया था, पहले ही बता दिया था कि हमारे समाजशास्त्रियों ने क्या कहा है, हमारे समाजशास्त्रियों ने, जो भारतीय समाजशास्त्री है, उन्होंने हमें ये समझाया कि जो ट्राइब्स थी, ट्राइब्स किन्हें कहा गया है, उनकी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ट्राइब्स वे है जो मतलब कि जिनका सामाजिक विकास नहीं हो पाया और जो अभी भी जो वे प्राग ऐतिहासिक काल में जी रहे थे, है ना, वैदिक काल में जिस तरीके से जी रहे थे वो वैसे ही जीते रहे। अब हम वैदिक काल में किस तरीके से रहा करते थे? वैदिक काल मतलब हम कबीलों में रहा करते थे, है ना, कबीलों में रहते थे। हमारी इकोनॉमी कहीं पे टिकी हुई थी? इकोनॉमी किस पे टिकी हुई थी हमारी? पशुपालन पे और कृषि पे, है ना।
पशुपालन व कृषि पे, है ना? एक राज्य की संभावना थी उस टाइम, राज्य हुआ करता था वैदिक काल में, राज्य नहीं था ना, स्टेट नहीं था, ठीक है। लेकिन हम जैसे ही हम उत्तर वैदिक काल में आते हैं, है ना, वैदिक काल से अगला चरण जो है हमारा, उसमें क्या होता है, उसमें होता है कि जो ये कबीले है, है ना, ये कबीले अपने आपस के कबीलों में मिलाना शुरू कर देते हैं, मतलब एक दूसरे के ऊपर हमला कर रहे हैं, दूसरे कबीलों को मर्ज कर रहे हैं अपने आप में, ठीक है। तो ऐसे करने से क्या होगा, उनके अंदर एक उसकी भावना आएगी कहीं की, स्टेट की। एक अगर हम एक स्टेट बना देंगे तो क्या होगा, पावर आएगी हमारे पास, हमारी इकोनॉमी डेवलपमेंट होगी, है ना। जब हम कई सारे स्टेट एक साथ इकट्ठे कर देंगे तो जो हमारी इकोनॉमी में बूस्ट आएगा, मार्केट डेवलपमेंट हो गए, आर्ट डेवलपमेंट होगी, ठीक है। अभी तक तो हम सिर्फ पशुपालन व कृषि पे निर्भर थे, मतलब हम क्या करते थे, अगर हमें कुछ खाने के लिए चाहिए, चावल चाहिए हमें खाने के लिए, तो मेरे पास दूध होता है तो मैं दूध दे दूँगा और आपसे चावल ले लूँगा, है ना। हाँ, वस्तु के बदले वस्तु। लेकिन अब क्या होने लग गया, जैसे ही हम आते हैं आयरन एज में, आयरन एज में आते हैं तो इसमें क्या हुआ, इसमें हुआ कि उसका गठन होने, किसका, एग्रीकल्चर की नई टेक्निक आ गई, सही है, हल्का हल्का हुआ, हल से और गहराई से जोत होने लगी, इकोनॉमी में बूस्ट आया, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ, हमारे जो इसमें जनपदों का उदय हुआ, फिर महाजनपद बोलते हैं ना, लेकिन हाँ, लेकिन इस टाइम हुआ जनपदों का उदय, ठीक है, है ना। हमारे पास भाई इकोनॉमी में अगर बूस्ट आएगा तो इकोनॉमी में बूस्ट आने से क्या होगा, हमें मार्केट भी चाहिएगा फिर उसे बेचने के लिए, है ना। हमें उसकी क्या बोलते क्रय विक्रय करने के लिए एक ऐसी जगह भी चाहिए कि स्टोर करने के लिए कुछ जगह चाहिए कि जहाँ हम उन्हें स्टोर कर रखे। अगर प्रोडक्शन ज़्यादा होगा, अगर मैं किसी चीज़ को प्रोडक्ट ज़्यादा कर रहा हूँ, अब मैं उसे अकेला तो नहीं खा सकता ना, फिर मैं सोचूँगा उसे स्टोर करके रख लूँ, फिर मैं सोचूँगा चलो उसे मार्केट में निकाल दूँ, बिक जाएगा। तो फिर महाजनपदों का उदय हुआ आयरन एज में। फिर जो इससे अगला पीरियड आता है जिसे हम पोस्ट वैदिक पीरियड बोलते हैं, ठीक है? जैसे हर्यक वंश हर्यक वंश, है ना? और फिर क्या बोलते हैं उससे आगे काला शोका वगैरह ये सब आए। इन सब के नाम तो आपने सुने होंगे ना? है ना? नागवंश, हर्यक वंश, नागवंश, फिर अशोक फिर अशोक वंश मतलब गुप्त क्या बोलते हैं, मौर्य वंश, फिर गुप्त वंश, है ना? तो उस दौरान क्या किस चीज़ का हुआ? फिर बनने लग गए महाजनपद मतलब वे बन गए एक बड़ी पावर, है ना? एक बड़ी पावर, काफ़ी बड़े स्टेट्स का बनने लग गया। मतलब कि अब हम यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे एक प्रॉपर, यहाँ पे एक प्रॉपर स्टेट का गठन हो चुका था कि अब कह सकते हैं कि हाँ मैं मौर्य डायनेस्टी के नीचे रहता हूँ। लेकिन इस टाइम तक हम क्या कहते थे? इस टाइम तक हम कहते थे कि सिर्फ़ कबीले में रहते हैं। और अब इनको कैसे बने? अब जैसे मान लो प्रोटेक्शन होती थी, कबीलों में रहा करते थे, कबीलों में रहते थे, तो उसमें से एक पावरफुल आदमी ऐसा होता था, मान लो कबीलों में रहोगे वहाँ पे दूसरे कबीलों का डर भी होगा, कहीं हमारे ऊपर हमला ना कर दे, ठीक है? वहाँ पे बहुत सी ऐसी कैनिबल ट्राइब्स होगी, मतलब जो मांस मांस भक्षण करती होगी लोगों का, उनका डर होगा। तो उनसे कौन रक्षा करता था इनकी? जो सरदार होता था उस टाइम, जो सरदार कहा जाता था। आगे चल के जो राजा बना, आगे चल के जो राजा बना, ठीक है? और फिर जब ये आगे चल के राजा बना, इसको राजा घोषित किसने किया? इसको राजा घोषित किया ब्राह्मणों ने, क्योंकि भाई ये ब्राह्मणों की भी रक्षा किया करते थे, ब्राह्मणों को लैंड्स दिया करते थे, है ना? ब्राह्मणों को जब लैंड्स देते थे तो ब्राह्मणों ने इनको ऐसे राजा घोषित किया, है ना? तो ब्राह्मणों ने, अब आपके ऊपर अगर मैं कुछ रूल्स रेगुलेशंस ना लगाऊँ, आपको ये कह दूँ आपको मर्जी है जो करना है करो, या फिर हमारी भारतीय सरकार है वो कह दे जो करना है करो, हम नहीं रोकेंगे, तो आप क्या करोगे? कोई बैंक में डाका डाल देगा, कोई एटीएम लूट लाएगा, है ना? ये कह दे कि आपको जेल नहीं होगी एक दिन के लिए, आपको जो करना है वो कर लो, है ना? लूट मचा, लूट मच जाएगी पूरे भारत में, ठीक है ना? तो <laughs> है <laughs> तो क्या पोस्ट पोस्ट हाँ, तो क्या हुआ, जैसे अब जो ब्राह्मण थे उन्होंने कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए। ब्राह्मणा जो ब्राह्मण थे उन्होंने कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए, ठीक है। जो ये रूल्स एंड रेगुलेशंस बने, है ना, जिन लोगों ने फॉलो किया, जिन कबीलों ने इनको फॉलो किया, वो तो बन गए जनपद, है ना, आगे चल के जनपद बन गए, एक स्टेट की, एक स्टेट की भावना आ गई उनमें कि भाई ब्राह्मण्स ने सरदार को कहा कि आप आगे राजा बनोगे, आप हमारी प्रोटेक्शन करते हो, और ब्राह्मण्स ने कुछ एंड रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए जो लोगों पर निर्धारित होते थे, है ना, मतलब कि आप हवन इस तरीके से करोगे, आप पूजा इस तरीके से करोगे, है ना। और जो वर्ण व्यवस्था थी, ब्राह्मणों ने वर्ण व्यवस्था को लागू किया, है ना, कि ये वर्ण इस काम को करेगा, ये वर्ण इस काम को करेगा। अगर हम वैदिक पीरियड में देखते जो वर्ण व्यवस्था थी वो कर्म आधारित थी, है ना। लिख लो आप एक साइड, वर्ण व्यवस्था कर्म आधारित, है ना। जो वर्ण व्यवस्था थी एक कर्म आधारित थी। इसमें क्या था कि अगर मैं पढ़ रहा हूं तो मैं ब्राह्मण, ठीक है, मेरा ही भाई अगर वो खेती कर रहा है या फिर कोई मतलब कि बिजनेस कर रहा है तो वो क्या, वो हो गया वैश्य, ठीक है। मेरे पिता वो फौज को, फौज में अपनी सर्विसेज दे रहे हैं, क्षत्रिय, ठीक है। लेकिन अगर मेरे ही एक और भाई कि वो किसी की सेवा कर रहा है, उसके अंदर इतनी बौद्धिक क्षमता नहीं है कि वो किसी काम को कर सके, तो वो शूद्र, है ना। लेकिन अगर हम उत्तर वैदिक काल में देखते हैं फिर, तो उत्तर वैदिक काल में क्या हुआ, इसके अंदर इतनी जटिलताएं आ गई वर्ण व्यवस्था में कि ये जन्म आधारित हो गई, on the basis of birth, है ना, ये हो गई जन्म आधारित। और जन्म आधारित होने से क्या हुआ इसमें कि अब मैं अगर एक परिवार में जन्म ले रहा हूं, अगर वह क्या बोलते हैं क्षत्रिय का परिवार है तो मैं क्षत्रिय ही कहलाऊंगा। हाँ, अगर मेरे अंदर बौद्धिक क्षमता नहीं है कि मैं पढ़ सकूं पढ़ा सकूं, फिर भी मैं क्षत्रिय ही कहलाऊंगा। हाँ, हम्म, क्या? हाँ, शिक्षा देने वाला ब्राह्मण, मतलब मैं बता रहा हूं, एक एग्जाम्पल दे रहा हूं। अगर मैं क्षत्रिय के घर में पैदा हो गया, है ना, मेरे बस की नहीं है लड़ना झगड़ना रक्षा करना, फिर भी मैं क्षत्रिय ही हूं। लेकिन इससे पहले जब हम वैदिक काल में देखते तो वैदिक काल में क्या था कि अगर मैं लड़ झगड़ रहा हूं, मतलब रक्षा का काम कर रहा हूं, तो मैं हो गया क्षत्रिय। अगर मैं पढ़ाने का काम कर रहा हूं, एक ही परिवार में, एक ही परिवार के अंदर हुआ करता था, अगर मैं पढ़ाने का काम कर रहा हूं तो मैं हो गया ब्राह्मण। अगर मैं क्रय विक्रय कर रहा हूं तो मैं हो गया वैश्य। अगर मैं किसी की सेवा कर रहा हूं तो मैं हो गया शूद्र। लेकिन पोस्ट वैदिक पीरियड में क्या हुआ, उत्तर वैदिक काल में, कि अगर मैंने क्षत्रिय के घर में जन्म ले लिया तो मैं क्षत्रिय, मतलब जन्म आधारित हो गई चीज़ें, कर्म आधारित नहीं रही, जन्म आधारित हो गई। हाँ। <laughs> तो अब हम इसमें देखते हैं जैसे जैसे मतलब ये रूल्स रेगुलेशंस का गठन हुआ, है ना? अब आगे क्या होगा इसमें? मिटा दो इसको, पक्का? लिख लिया ना? जैसे जैसे रूल्स रेगुलेशंस का गठन हुआ तो इसमें से एक तो थे जो इनको मानते थे। और एक थे जो नहीं मानते थे। ठीक है? एक थे जो मानते थे और एक थे जो नहीं मानते थे। जो मानते थे उनको कहा गया कि ये डेवलप्ड हो गए, है ना? क्या? हाँ, मतलब जो रूल्स एंड रेगुलेशंस उन्होंने बनाए, संस्कार बनाए, है ना, संस्कार बनाए, मतलब तरीके बनाए कि हवन इस तरीके से करना है, बैठना इस तरीके से है, वर्ण व्यवस्था बनाए कि वर्ण में इस तरीके से रहना है। तो जो उस चीज को मानते थे उन्हें तो हमने कहा कि वे मॉडर्न हो गए, मॉडर्न समाज, जिसे हम आज एक सभ्य समाज भी बोल देते हैं। अंग्रेज बोलते थे कि भारतीय सभ्य नहीं है, जबकि उनसे ज्यादा ज्ञान था भारतीयों के पास। ठीक है, जो नहीं मानते थे, जंगलों में रहते थे, मतलब जो ट्राई अपने कबीलों से हटे ही नहीं, जिन्होंने यही सोचा कि हम जनपद में जाएँगे ही नहीं, हम अपने कबीलों को ऐसे के ऐसे ही जैसे पहले रहते थे वैसे ही रहेंगे, मतलब जिनके अंदर कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ, है ना, जंगलों में रहते थे, है ना, जंगल जंगल से ही क्रय विक्रय किया करते थे, है ना, आपस में, ठीक है, और वहीं की मतलब अपनी खुद की लिपि यूज किया करते थे। इन्होंने कहा कि संस्कृत का यूज करो या हिंदी का यूज करो, इन्होंने बोला नहीं हम यूज नहीं करेंगे, बोला हमारी खुद की एक भाषा है हम उसका यूज करेंगे। ठीक है, इन्होंने बोला कि इस तरीके से हवन पूजन करो, इन्होंने बोला कि नहीं हम प्रकृति की पूजा करेंगे, हम नहीं मानेंगे। ठीक है, मतलब एक वो वर्ग जिसने सामाजिक ताने बाने को माना ही नहीं, अपना खुद का जो था अपने खुद के उसको लेके चले।
उस वर्ग को कहा गया आज के टाइम पे ट्राइब्स, है ना। मतलब इसकी सीधी से परिभाषा जो है, जो हमारे आज के उन्होंने बताई है, मतलब ये सोशोलॉजिस्ट ने बताई है, समाजशास्त्रियों ने बताई है कि एक वो वर्ग जो किसी तरह से हमारे आधुनिक समाज के बजाय बजाय पिछड़ा रह गया, जो वर्ग है वही ट्राइब्स है, है ना। और उसको वो यहीं से जोड़ते हैं, इसी यहाँ से, इसी पॉइंट से जोड़ते हैं कि जब वैदिक काल में जनपदों का, महाजनपदों का गठन हो रहा था, जब ये लोग उससे कबीलों से इनमें बदलने लग रहे थे, जनपद बने फिर महाजनपद बने, तो उसमें से एक वर्ग ऐसा हुआ जो कबीले के कबीलों में ही रह गया और आगे चल के उनके अंदर कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ, उन्होंने इनके रूल्स एंड रेगुलेशंस को नहीं माना, तो इसलिए ये ट्राइब्स की ट्राइब्स रह गए और आज ये ट्राइब्स है, इसलिए इनको ट्राइब्स कहा जाता है, है ना। देखो वो पहले पॉइंट जुड़ गए, नहीं जुड़ गए, अपनी मान्यता है, अपना धर्म, अपना कल्चर, अपनी लैंग्वेज। आई ना ये बात समझ में? कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं आई ना इसमें? आई बात समझ में? पक्का? नोट कर लो इसे, मिटा दो इसे। हो गया, हो गया। अब हम बात करेंगे जनजातीय समाज की विशेषता की, कि इनकी क्या विशेषता थी। फिर आपसे एक क्वेश्चन पूछूँगा, क्वेश्चन नोट करवाऊँगा। कर लिया नोट? कर लो, जल्दी कर लो इसे। कर लिया? इसकी इसकी उसमें से नोट कर लो, मैं इतने अगला ले जा रहा हूँ, ठीक है? या फिर इसको थोड़ी देर के लिए रोक दो, फिर टाइम लग जाएगा। है क्या?
कहाँ है? अच्छा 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 ठीक है। हम्म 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 ओके। अब हम बात करते हैं जनजातीय समाज की विशेषता, ठीक है। जनजातीय समाज की विशेषता, क्या विशेषता था इनके समाज में, ठीक है। इसका जो पहले पॉइंट है, पहला पॉइंट है, पहला पॉइंट है इसका, सामाजिक व्यवस्था को नहीं मान रहे थे। जो सामाजिक व्यवस्था निर्माण हुई थी, जो मैंने आपको उसमें भी बताया था, सामाजिक व्यवस्था को नहीं मान रहे थे। They don't follow the social rules and regulations, है ना, सीधी सी इतनी सी बात है, मतलब सामाजिक व्यवस्था को नहीं मान रहे थे, ठीक है। यह असमान वर्गों में विभाजित नहीं थे, मतलब कि यह असमान वर्गों में विभाजित नहीं थे। जैसे हमारा यहाँ पे वर्ण व्यवस्था थी, है ना, अमीर गरीब की भावना थी, इस तरीके से असमान वर्गों में विभाजित नहीं थे, सब इक्वल थे, ठीक है ना। इंग्लिश में they don't divide as a, हो गया ना, लिख लिया ना, बस फिर ठीक है। और तीसरा है नातेदारी, संबंधों से जुड़े हुए थे। मतलब कि इनके रिलेशंस बहुत इंपॉर्टेंट थे, नातेदारी संबंधों से जुड़े हुए थे, है ना, नोट कर लो। और चौथा है सबसे मेन, पशुपालन व कृषि पर आधारित थे, है ना। ये इनकी विशेषता है, जनजाति समाज की विशेषता, ठीक है ना। लिख लिया आप लोगों ने? लिख ली? लिख लिया? अब हम बात करते हैं कौन थे इन, इन्होंने इन्होंने मतलब हमने इन्हें कैसे पहचाना, ठीक है ना। आपको क्या लगता होगा कैसे पहचाना होगा, हमने अपने इतिहास को कैसे पहचाना होगा, कैसे पता लगा कि भाई ये इस टाइम की चीज़ है, ये इस टाइम की चीज़ है, कैसे पता लगा होगा हमें? आर्किटेक्चर हो गया, है ना, उसके लिखित, है ना, इंस्क्रिप्शन हो गए, लिखित एविडेंस हो गए, लेकिन इनके पास ऐसा कुछ था ही नहीं। हाँ, मतलब इनकी जो रीति रिवाज है ना, मतलब कि कैसे पहचाना, लिखित नहीं मिले, ठीक है, इन्हें हमें पहचाना रीति रिवाज प्लस वो रीति रिवाज और ये मौखिक, मतलब रीति रिवाजों से और जो हमें एक दूसरे के मुंह से बातें पता चली उनके द्वारा हमने इनकी पहचान की है, है ना, मौखिक।
ठीक है? ये लिख लो कि कैसे पहचाना इस चीज़ को। लिखित साक्ष्य नहीं मिले, यहाँ पे लिखना, लिखित साक्ष्य नहीं मिले, मैं बोल रहा हूँ, उसके अकॉर्डिंग लिख लो। लिखित साक्ष्य नहीं मिले, जो हमें दो चीज़ें मिली है, वो है रीति रिवाज एवं मौखिक, जो मौखिक शब्दों में वर्णन हुआ उनका आपस में, है ना? मैंने आप लोगों को बताया, आप लोगों ने कुछ चीज़ मुझे बचा, बताई, मौखिक, ठीक है ना? चलो अब आगे पॉइंट्स डाल लो। आगे हेडिंग डाल लो, जनजातियों की पकड़ समय अनुसार बदलती रही। हेडिंग डाल लो ब्लैक पेन से। हम्म? जनजातियों की पकड़ समय अनुसार बदलती रही। बदलती रही। बोलू आगे। ब्लू पेन से लिखना शुरू करो। पंजाब पर लिख लो। पंजाब पर तेरहवीं व चौदहवीं शताब्दी में खोखर जनजाति बहुत प्रभावशाली थी। खोखर जनजाति, खोखर। खोखर जनजाति बहुत प्रभावशाली थी। बाद में गखर, बाद में हम्म इसी में इसी में गखर लोग ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गए। उसके मुखिया, अगला पॉइंट डाल के लिखना, उसके मुखिया खान गखर को, खान गखर को, गखर गखर, ये लिखा हुआ है ना गखर, देखो। हाँ। खान गखर को बादशाह अकबर ने मनसबदार बनाया था। बादशाह अकबर ने मनसबदार बनाया था। अगला पॉइंट, उत्तर पश्चिम में एक और विशाल जनजाति जिन्हें बलोच कहा जाता था, थी, जिन्हें बलोच कहा जाता था। ये छोटे छोटे कबीलों में रहा करते थे और कुलों में बटे हुए थे। कुलों में, कुल कुल, कुलों में। कुल से क्या समझते हैं आप लोग? क्या चीज होती है कुल? मतलब हम, मैं बोलता हूँ मैं स्कूल से हूँ, आप बोलते हो आप स्कूल से हो। कुल क्या चीज है? जाति? <laughs> नहीं। हाँ, कुल एक समूह है लोगों का जो ये कहता है कि जो अपने आप को एक ही वंशज से मानता है, समझे? कि मतलब कि आप ये कहते हो कि हम सूर्यवंशी है, सूर्य से अपने आप को जोड़ते हो। आप कहते हो कि हम चंद्रवंशी है, चंद्र से अपने आप को जोड़ते हो। तो वो आपका कुल है, मतलब आप कहते हो कि हमारे पूर्वज एक ही थे, है ना। आप कुल की डेफिनेशन लिख लो, लिखो अलग से स्टार लगा के कुल। परिवारों या घरों का एक ऐसा समूह घरों के एक ऐसे समूह को कुल कहा जाता था, परिवारों और घरों के एक ऐसे समूह को कुल कहा जाता था जो एक पूर्वज की संतान होने का दावा करते थे। पूर्वज की संतान होने का दावा करते थे। ठीक है, अब अगला पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट लिखिए। पश्चिमी पहाड़ियों पर है, अगला पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट, मतलब यही चल रहा है, वो तो मैंने बीच में कुल समझा दिया था आपको कि कुल क्या चीज होती है, ठीक है। पश्चिमी पहाड़ियों पर गड्डी, गड्डी, आधा डे और पूरा डे, गड्डी, गड्डी गडरियो, हम्म, की जनजाति रहा करती थी। वह गुर्जर बकरवाल, वह गुर्जर बकरवाल, बकरवाल, हाँ, भी यहीं मिलते हैं, बकरवाल भी यहीं मिलते हैं। ये हमें क्या बताना चाह रहा है, ये हमें क्या बताना चाह रहा है, ये हमें बताना चाह रहा है कि मतलब कि कहाँ पे कितना, कितना डिविडेंट है, है ना, कौन सी ट्राइब कहाँ पे मिलती है, कहाँ पे प्राप्त होती है, ठीक है ना। अब अगला पॉइंट लिखिए, नॉर्थ ईस्ट में नागा, नॉर्थ ईस्ट में नागा व अहोम, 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 अहोम मिलते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट लिखिए। मौजूदा बिहार बिहार व झारखंड में कई इलाकों में, कई इलाकों में बारहवीं सदी तक चेर, कई सदी तक चेर, कई इलाकों में बारहवीं सदी तक, बारहवीं सदी तक चेर सरदार चेर सरदार साइयो, चेर सरदार साइयो, सरदार साहियो, चेर सरदार साइयो का उदय हो चुका था। चेर सरदार साइयो का उदय हो चुका था। इसी में इसी में नीचे ऐसे ए डाल के लिख दो, ए। अकबर के प्रसिद्ध सेनापति, अकबर के प्रसिद्ध सेनापति राजा मानसिंह पंद्रह राजा मानसिंह ने पंद्रह सौ नाइन्टी वन, फिफ्टीन नाइन्टी वन में चेर लोगों पर हमला किया वह उन्हें परास्त किया। स्टार डाल लो। नेक्स्ट पॉइंट, हमला किया वह उन्हें परास्त किया। इसे हाईलाइट कर लेना आप लोग, है ना, मेन पॉइंट है। पीटी वगैरह में छोटी छोटी स्टेटमेंट में पूछ लेता है। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूँगा, वो पीटी में आया हुआ है, फिर देखना एनसीईआरटी को कहते हो ना कि एनसीईआरटी क्या है, कुछ भी नहीं है, एनसीईआरटी में से क्वेश्चन पूछ लेता है। हाँ, इसी में से, इसी चैप्टर में से, इसी टॉपिक में से क्वेश्चन आया हुआ है। अभी पूछूँगा आपसे, एक बार इसे लिख लो, डिक्टेट कर दो मैं आप लोगों को। ये आपका कंप्लीट हो गया ना, मतलब जो फ्लो चार्ट है, ठीक है, और ये है, ये आपका कंप्लीट हो गया। इसका मतलब ये है कि इसके अंदर जितने भी मेन मेन, ये आपके पास चैप्टर की समरी हो जाएगी। आपको फिर दोबारा से इस चैप्टर को खोल के देखने की जरूरत नहीं है। मतलब आप इसे भी पढ़ लोगे ना तो आपके लिए सफिशिएंट है। इसके अंदर मैंने हर वो चीज़ डाल दी है जो जो आप लोगों के लिए ज़रूरी है, है ना। इस बस इसे मतलब कि रिवाइज करना है, कुछ भी करना है, अपना इसे उठाया और रिवाइज कर लिया।
ठीक है? अभी मैं आपको एक डिक्टेट भी कर दूँगा पूरा के पूरे टॉपिक को आपके सामने, आप खुद देख लेना, मतलब कि मैंने कोई पॉइंट छोड़ा तो नहीं है, आपको खुद पता लग जाएगा जब मैं डिक्टेट करूँगा NCERT को। अभी जो लिखवा रहा हूँ उसे लिखो, ठीक है? अब अगला पॉइंट लिखिए, मुंडा व संथाल, मुंडा मुंडा व संथाल बंगाल के, बंगाल व उड़ीसा, सॉरी बंगाल व उड़ीसा के क्षेत्रों में रहा करते थे। और जो के एरिया मेंशन करवा रहा हूं ना मैं, है ना, इन सबको लिख लेना। ये ज्योग्राफी में भी आ जाते हैं, फिजिकल ज्योग्राफी, वो क्या बोलते हैं, पॉलिटिकल ज्योग्राफी में, है ना, कि कौन सी ट्राइब किस क्षेत्र में रहती है, कहाँ रहती है, वो ज्योग्राफी का टॉपिक हो जाएगा, अलग से हो जाएगा, उसमें काफ़ी ट्राइब्स है, लेकिन इनको आप नोट करके रखना, है ना। जैसे लिम्बू है, लिम्बू कहाँ मिलती है, लिम्बू जनजाति कहाँ मिलती है, है ना, बहुत फनी सा नाम लिम्बू, कहाँ मिलती है? लिम्बू जनजाति मिलती है सिक्किम में, अरुणाचल प्रदेश में, है ना। Limbu, L I M B U, Limbu. इनके अपने अलग ही कल्चर है, अलग ही मजे में रहते हैं लोग, इन्हें नहीं रहते किसी चीज़ की टेंशन वेंशन। अरे लिम्बू को नहीं, कोई सी भी ट्राइब को यार, इन्हें थोड़ी upsc निकालना है। <laughs> ठीक है, आगे लिखो, नेक्स्ट पॉइंट लिखो, भीलो, भीलो की बड़ी जनजाति, हाँ नेक्स्ट पॉइंट है, भीलो की बड़ी जनजाति पश्चिम और मध्य भारत में निवास किया करती थी, और मध्य भारत में निवास किया करती थी। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, कर्नाटक व महाराष्ट्र, कर्नाटक व महाराष्ट्र की पहाड़ियों में, कर्नाटक व महाराष्ट्र की पहाड़ियों में कोली व बेराद, कोली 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 व बेराद निवास किया करते थे। बेराद, बेराद, हाँ हाँ, बेराद व कोली, ये हो गया कोली।
कोली, कोहली नहीं, कोली, ठीक है। मुल्तान व सिंध में लंगा जनजाति पाई जाती थी। मुल्तान व सिंध में, हाँ बेराद, बेराद हाँ मुल्तान व सिंध में लंगा, मुल्तान, मुल्तान, मुल्तान व सिंध में लंगा जनजाति पाई जाती थी। लंगा, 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 क्या लंगा नहीं, जैसे खोकर थे, है ना, खोकरों का क्या हुआ, खोकर उस टाइम जनजाति के तौर पर रहा करती थी वहां पे। जैसे वो मोहम्मद भी वो था, गजनबी था, है ना, वो जितनी बार भी उसने सत्रह बार आक्रमण किया है इस पे, इस पे सोमनाथ के मंदिर पे। वो उसने मोहम्मद, क्या नाम है उसका, गजनबी, महमूद गजनबी, महमूद गजनवी ने सोमनाथ के मंदिर पे सत्रह बार आक्रमण किया, है ना। वो जितनी बार भी यहाँ से सामान लूट के लेके गया, उसको जाना पड़ता था इसी रीजन से, पंजाब वाले रीजन से, है ना, हिंदू कुश की पहाड़ियों को पार करके जाना पड़ता था उसको, अफगानिस्तान वाली, ठीक है। और वहीं पे रहा करते थे खोकर, और इन्होंने खोकरों ने उतनी बार उसको लूटा है, सत्रह की सत्रह बार। लास्ट बार वो आया था अपना आक्रमण करने, अठारहवीं बार जब वो आया तो अठारहवीं बार वो आक्रमण करने आया था खोखरों का दमन करने, और दमन करते करते जाते जाते मर ही गया वो। दमन मतलब कि उनको हराने, हैं, हाँ विनाश करने के लिए, लेकिन जाते जाते वो भी उन्हीं के हाथ पे चढ़ गया, है ना। और खोकर आगे चल के कहाँ देखने को मिले हमें, खोकर देखने को मिले जैसे जैसे इंक्रीज होती है ना, इनके हाथ में कैपिटल आ गया, मतलब उससे देखो कितना कैपिटल आया होगा इनके हाथ में, कितना मनी आया होगा वहां से, गोल्ड मनी वगैरह सब कुछ। तो मतलब इनका जो एक रुतबा है, सोशल वो है, मतलब सोशल इनकी वैल्यू है वो डेवलप हुई होगी, ठीक है। उससे क्या हुआ, फिर आगे चल के इनको जाति का भी वो दे दिया गया, है ना। आज जाटों में गोत्र है खोकर, जाट गोत्र है खोकर। तो अब जो हम है, हम क्या बोलते हैं, जो खोखर जनजाति है, मतलब जो खोकर गोत्र है उसको उसी से डिनोट करते हैं कि पहले इसको जनजाति कहा जाता था, आज जाट गोत्र हो गया, मतलब कास्ट में आ गया, मतलब हाँ ठीक है। अब देखो जैसे मैं आपको बताऊं नई जातियों का वो कैसे उद्भव कैसे हुआ, इसमें आगे टॉपिक भी है।
जैसे अभी मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है ना, अभी आपको एग्जाम्पल दिया क्या कि मतलब ये क्या उससे ट्राइब से जाति में परिवर्तित हो गए। अब जैसे आगे चल के वे हुए, गोंड जनजाति हुई, अहोम जनजाति हुई, ये जो जातियां थी ये असल में इतनी पावरफुल हो चुकी थी कि मतलब इनके पास अपने खुद के महल हो गए थे, है ना, इनके पास अपना खुद का स्टेट हो गया था। तो ये सब होने के कारण इन्होंने क्या काम किया, इन्होंने किया ब्राह्मणों को इन्होंने फंड्स देने शुरू किए, लैंड्स देनी शुरू की, है ना, एज ए गिफ्ट। तो ब्राह्मणों को जब, अब आपको क्या लगता है अगर हम सोशल स्ट्रक्चर में देखें तो ब्राह्मण इनके घर अनुष्ठान क्यों नहीं किया करते थे? हम वैदिक काल में भी देखें, उत्तर वैदिक काल में भी देखें, तो ब्राह्मण ये क्या बोलते हैं शूद्र कम्युनिटी में अनुसंधान, वो क्या बोलते हैं, वो क्यों नहीं किया करते थे, हवन जप वगैरह? बताओ। उसके पीछे रीजन सिर्फ इतना था, उन्हें पता था कि हमें वहां से कुछ नहीं मिलेगा, उसके घर में खाने को तो कुछ है नहीं, हमें क्या देगा, है ना। जब आगे चल के जिस एसटी से इन्होंने एसटी का दर्जा जिसे दिया था, जिसे कहते थे जंगलों में रहते हैं वहां रहते हैं, है ना, जब इन्हें उन्हीं से लैंड्स मिलने लग गए, है ना, उन्हीं से पैसे मिलने लग गए, तो इन्होंने क्या काम किया, इन्होंने उन्हें एसटी से निकाल के जातियों का दर्जा देना शुरू कर दिया कि बोले अब ये ट्राइब्स नहीं है, अब ये जाति बन चुकी है। जैसे कुछ जातियों को जैसे उन्होंने जो काम किया करते थे लोहे का, जैसे आपने देखा होगा सिटी के बाहर ये घुमंतु जनजाति है, मतलब जिन्हें हम बोलते हैं ये खाना बदोश जनजाति। खाना बदोश कौन लोग होते हैं, ये एक जगह नहीं रुकते, ये घूमते फिरते रहते हैं, है ना, और जहां पे भी इन्हें मौका मिलता है वहां अपना डेरा डाल लेते हैं, है ना। फिर वहां पे क्या करते हैं, वहां पे क्रय विक्रय करते हैं किन चीजों का, दूध का, मक्खन का, है ना, या फिर वो लोहे पीटते रहते हैं, वो लोहे वाले रोड के किनारे आपने देखा होगा बुग्गी वुग्गी रहते हैं उनके, वहीं पड़े रहते हैं अपना वो टेंट टूंट सा लगा के। हाँ, तो वो क्या है, वे है घमंतु जनजाति, ठीक है। अगर वही लोग उस टाइम पे क्या करते, उनके पास इतना पैसा होता और वो ब्राह्मण्स को उन्होंने ग्रांट्स देने शुरू कर दिए, ब्राह्मण्स को लैंड्स देनी शुरू कर दी, तो ब्राह्मण्स ने क्या किया, उन्हीं में से कुछ लोगों को उठा के लुहार, लुहार जाति का गठन हो गया, ठीक है, सुनार जाति का गठन हो गया, ठीक है, बढ़ई जो लकड़ी का काम किया करते थे जंगलों में, जो वो बनाया करते थे, मतलब कि ये चेयर, खाट वाट ये सब बनाया करते थे, बढ़ई जनजाति का हो गया। और जो लोग खासकर जैसे ये लोग थे, क्या बोलते हैं, मुंडा, गोंड हो गए, है ना, अहोम हो गए, ये लोग थे पावरफुल।
इन लोगों ने अपने वो बनाए मतलब कि अपने साम्राज्य गठित कर लिए कर लिए। तो गोंड साम्राज्य को आगे जाके इन्होंने राजपूतों की कैटेगरी में वो कर दिया कि भाई ये लोग लड़ते हैं, है ना, रक्षा करते हैं। तो ये अब जनजाति नहीं रही, एक राजपूत कैटेगरी, सब कैटेगरी हो गई है है ना। इन लोगों ने आगे कास्ट कास्ट में भी कैटेगरी, सब कैटेगरी बना दी कि मतलब एक हो गई राजपूत, अब ये लोग इधर से आए, ये राजपूतों के इधर आ गए, मतलब लड़ते थे, झगड़ते थे, रक्षा करते थे, तो ये हो गई एक सब कैटेगरी ऑफ़ राजपूत, एक प्योर कैटेगरी, एक सब कैटेगरी, है ना। मतलब कि ट्राइब से निकाल के इन्होंने अपने अपने ये करना शुरू कर दिया। चलो डेफिनेशन लिख लो आप इसकी। खाना बदोश और घुमंतु लोग कैसे रहते थे, आया अभी आपको समझाया, पक्का समझ आया? देखो खाना बदोश और घुमंतु लोग कैसे रहते थे, ऊपर ब्लैक पेन से लिखना इसको, ब्लू से फिर नीचे लिखना। खाना बदोश और घुमंतु, घुमंतु लोग, घुमंतु, घुमंतु लोग कैसे रहते थे, लिखिए। हाँ घूम घूम के <laughs> यहाँ भी mukharjinagar में सारा दिन इधर से उधर घूमते हो, घुमंतु डिक्लेयर कर दे हैं। <laughs> पॉइंट लिखवाऊं, लिख लिया आप लोगों ने एडिंग? देखो खाना बदोश चरवाहे अपने जानवरों के साथ दूर दूर तक घूमते थे। उनका जीवन उनका जीवन दूध और अन्य पशुचारी उत्पादों पर निर्भर था। दूध और अन्य पशुचारी उत्पादों पर निर्भर था, चीजों पर। वह चीजों के लिए वह चीज़ों के लिए ऊन ऊन ऊन, वूल वूल, ऊन, घी आदि का विनिमय भी किया करते थे। कहाँ से? वह चीज़ों के लिए ऊन, वूल वूल, घी आदि का वस्तु विनिमय। हाँ घी आदि का वस्तु विनिमय भी किया करते थे। विनिमय को इंग्लिश में कहेंगे, क्या बोलते हैं वो? ट्रेड ट्रेड। वस्तु विनिमय भी किया करते थे। एक जगह से आते जाते समय, एक जगह से आते जाते समय वे से आते जाते समय वे सामानों की खरीद फरोख्त किया करते थे। सामानों की खरीद फरोख्त फरोख्त खरीद फरोख्त किया करते थे। अगली हेडिंग डालिए। क्या? इसका? इसका वो होता है यार, रुको। क्या? अच्छा फास्ट बोल रहा हूँ। तो ठीक है, स्लो बोल लूँगा। उनको वो बोलते हैं खाना बदोश को इंग्लिश में, रुको। नहीं, खाना बदोश नहीं बोलते उन्हें। हाँ बंजारे। हाँ। अच्छा। <laughs> अगली हेडिंग डालिए। बदलता समाज वह नई जातियाँ और श्रेणियाँ। बदलता समाज वह नई जातियाँ और श्रेणियाँ। वह नई जातियाँ और श्रेणियाँ। श्रेणी।
हाँ। मतलब जो एक नहीं टिकते, घूमते रहते इधर उधर। हम्म? तो खाना बदोश भी नोमैड्स ही है। हाँ मतलब नोमैड्स ही है वे भी। दोनों एक ही स्टेटमेंट है। हाँ। हम्म। अच्छा अच्छा। खाना बदोश का मतलब यही है कि अगर हम इनको पूरी तरीके से बात करें, खाना बदोश और घुमंतु, जैसे कुछ घुमंतु जातियाँ ऐसे होती है कि जो हमेशा घूमती रहती है, और कुछ जातियाँ ऐसे होती है जो सीजन घूमती है। जैसे मान लो गुर्जर है, गुर्जर बकरवाल है, जम्मू कश्मीर में है वे तो वे क्या करते हैं, जब नीचे गर्मी होने लग जाती है तो ऊपर जो वे है जिन्हें मर्ग्स बोलते हैं, है ना, जो यहाँ पे गुलमर्ग की घाटी है ये है, तो वहाँ पर मतलब कि घासें आ जाती है, एकदम नई नई घास होती है, तो ये अपनी बकरियों को लेके ऊपर चले जाते हैं। ठीक है, जब ऊपर बर्फ पड़नी शुरू हो जाती है, ये रह गए वहाँ तीन चार महीने रह गए, लेकिन जब ऊपर बर्फ पड़नी शुरू हो जाती है फिर नीचे अच्छी घास आ जाती है, तो ये अपनी बकरियों को लेके नीचे आ जाते हैं। और फिर कुछ ऐसे होते हैं जो लगातार चल रहे हैं, जो कहीं स्टे नहीं ले रहे, मतलब कि कुछ दिन का स्टे लिया फिर चल दिए, कुछ दिन का स्टे लिया फिर चल दिए, इन लोगों का कहा जाता है कि घुमक्कड़ जनजाति। हाँ। हम्म। हाँ, ये दोनों असल में अलग है। हाँ, लेकिन जो इनको ये कहते हैं, मतलब अ, कुछ हमें इंस्क्रिप्शंस ऐसे मिले हैं जिसमें कहते हैं कि हम सेम है। असल में जो गुर्जर जाति है उसका जो उदय हुआ है वो है गुर्जर प्रतिहार वंश से। गुर्जर प्रतिहार वंश से गुर्जर जनजाति का वो जाति का उदय हुआ है, जिसमें एक सेक्शन तो ऐसा रहा जिसने अपना विकास कर लिया, एक सेक्शन ऐसा रहा कि जो मतलब कि जानवरों के ऊपर आधारित रहा, है ना। मतलब इनकी एक टर्मिनोलॉजी तो है जो ये इस चीज को मानती है, एक सेक्शन ऐसा हो गया जिसने अपना विकास कर लिया आगे चल के, मतलब ये लोग बाग हो गए। और एक सेक्शन ऐसा रहा जो अभी भी ट्राइब्स की तरह रहा, जैसे गुर्जर बकरवाल हो गए, है ना। हाँ मतलब इन दोनों की, अब जैसे राजस्थान में ये मांग करते हैं कि हमें एसटी का दर्जा दो, एसटी का दर्जा दो, एसटी का दर्जा दो, है ना। ओबीसी में है, बोलते हैं हमें एसटी का दर्जा दो। तो सरकार बोलती है कैसे दे दें हम आपको एसटी का दर्जा, आप तो ऑलरेडी मतलब इतने सक्षम है। तो वो बोलते हैं कि वे हमारे वंशज है।
जब उन्हें एसटी का दर्जा है तो हमें क्यों नहीं है? तो इस चीज़ पे इन पे हमेशा विवाद बना रहता है। मतलब कहीं पे भी ऐसा कोई प्रमाणिक स्रोत नहीं है जो ये कहता हो कि ये दोनों आपस में मतलब मिले जुले हैं। हाँ। ऐसा कोई प्रमाणिक स्रोत नहीं है हमारे पास। ये कारण है कि हमारे पास, हम मतलब पर किसी गारंटी के साथ नहीं कह सकते कि आपस में जुड़े हुए हैं। बस कुछ मतलब कि कुछ ऊपरी चीज़ें हैं छोटे मोटे हो गए, उनके भरोसे तो हम नहीं हम नहीं कर सकते ना। ठीक है? अब चलो इसमें लिखते हैं आगे। जैसे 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 समाज बदला, उत्पादन बढ़ा, समाज में नई वस्तुओं की मांग बढ़ी। तो समृद्ध जनजातियों तो समृद्ध जनजातियों के ब्राह्मणों ने तो समृद्ध जनजातियों को मांग बढ़ी तो समृद्ध जनजातियों को ब्राह्मणों ने जाति का दर्जा दे दिया। ब्राह्मणों ने जाति का दर्जा दे दिया। फॉर एग्जाम्पल एग्जाम्पल सुनार, लोहार, बढ़ई, लोहार, बढ़ई, राज, बड़, कारपेंटर, राजमिस्त्री। अब बात करेंगे हम गोंड जनजाति के बारे में। गोंड जनजाति कहाँ पाई जाती है? गोंड जनजाति जंगलों में नहीं, गोंडवाना क्षेत्र में है? नहीं, गोंडवाना क्षेत्र में। इसका नाम ही गोंडवाना की वजह से पड़ा है, गोंडवाना। <laughs> गोंडवाना क्षेत्र मतलब कि एम एमपी महाराष्ट्र, है ना? एमपी हो गया महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ वगैरह, इस सबको जैसे छत्तीसगढ़, झारखंड, ये जो पूरा नीचे का बेल्ट है ना, एमपी, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, इस पूरे क्षेत्र को गोंडवाना लैंड्स कहा जाता है। है? रीजन भाई ये है कि जब मतलब उसका, जब हमारे शिफ्ट हो रही थी ना मतलब जब हमारा एक पेंजिया के तौर पे थे हम मतलब ये हमारा सिर्फ़ और सिर्फ़ एक पेंजिया था पृथ्वी पे पूरा का पूरा, और ये नीचे था जो इसको हम टेथिस सी बोला करते थे, यहाँ पे टेथिस था, और इसको हम आज जो पैसिफिक हो गया है, जिसको आज हम पैसिफिक प्रशांत महासागर बोलते हैं, तो एक ही पूरा का पूरा एक तरफ़ पानी था और एक तरफ़ लैंड थी। ठीक है, जब इस चीज का गठन हो रहा था, मतलब जब ये आपस में टूट रहे थे, तो जो भारतीय ये है जिसे हम बोलते हैं उपमहाद्वीप, भारतीय उपमहाद्वीप, और ये ऊपर ये यहाँ पे एशियन प्लेट जिसे हम बोलते हैं यूरेशियन प्लेट, है ना। जब ये आपस में जाके यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट हुई, यहाँ पे आपस में जाके ऐसे चिपक गई है इस तरीके से यूरेशियन प्लेट से, ठीक है, तो एक जो क्षेत्र था इसको गोंडवाना लैंड्स बोलते थे, जो अफ्रीका वाला था। हमारा जो भारत है वो अफ्रीकन लैंड से अलग हुआ, जैसे मैडागास्कर है, आप कभी भी मैप, वर्ल्ड मैप देखना, उसमें आप सारी चीजें एक जगह लगा के देखना, सारे आपस में मैच होते हैं इस तरीके से, जैसे puzzle match map puzzle match होता है ना, इस तरीके से मैच हो जाते हैं वे, है ना। जो अफ्रीका वाला क्षेत्र था, मैडागास्कर वाला, वाला क्षेत्र था, उस पूरे क्षेत्र को गोंडवाना लैंड से बोला गया। फिर जब ये यहाँ पे आके, यहाँ पे आके टकरा गया, चिपक गया, तो इसको हम बोलते हैं Eurasian, Eurasian plate, Eurasian plateau, और इसको बोलते हैं हम गोंडवाना, गोंडवाना क्षेत्र। ठीक है, महाराष्ट्र, एमपी, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, इस पूरे क्षेत्र को, ठीक है ना। आई बात समझ में? कोई डाउट, कंफ्यूजन आ गया ना समझ में? ठीक है, तो जैसे गोंडवाना क्षेत्र में इनका नाम पड़ा गोंड जनजाति गोंडवाना क्षेत्र से। ठीक है, जो जनजाति थी ये कुलों में बटी होती थी, है ना। जिस तरीके से ये क्या नाम है, ये बलूच, बलूच थे, जिस तरीके से वे कुलों में बटे हुए थे। कुल मतलब ये अपने आप को एक वंश से स्थापित करते थे कि हमारा वंशज एक है, इस तरीके से कुल में बटी हुई थी ये, है ना। और इसमें जो देखो, इसकी जो सबसे पॉपुलर चीज है वो है इसकी प्रशासनिक व्यवस्था। गोंड जनजाति थी की प्रशासनिक व्यवस्था।
मतलब इसका एडमिनिस्ट्रेशन। इसका एडमिनिस्ट्रेशन डिवाइड है तीन तीन उसमें, तीन कैटेगरीज में। तीन कैटेगरीज है गोंड इसकी, गोंड जनजाति के एडमिनिस्ट्रेशन की, प्रशासनिक व्यवस्था की। पहला है गढ़, ठीक है? दूसरा है चौरासी, ठीक है? और तीसरा है बरहोत, है ना? जो चौरासी था इसमें था ग्रुप ऑफ़ 84 क्या? हाँ गोंड की गोंड की, गोंड जनजाति की प्रशासनिक व्यवस्था है। ठीक है? ये था ग्रुप ऑफ़ 84 विलेजेस, इसलिए हम इन्होंने इसको चौरासी कहा। मतलब इन्होंने इनकी प्रशासनिक व्यवस्था में सबसे छोटी इकाई गढ़, ठीक है? मतलब बड़ी इकाई है गढ़। फिर चौरासी ग्रुप ऑफ़ 84 विलेजेस, ठीक है? और फिर ये बरहोत था group of group of 12 villages, ठीक है? हो गई सबसे बड़ी गढ़। फिर ये चौरासी ग्रुप ऑफ़ 84 विलेजेस और ये Barhot group of 12 villages. Note कर लिया आपने? कर लिया? अच्छा करो। टाइप्स नहीं है, मतलब कि जो इनका एडमिनिस्ट्रेशन था, असल में गोंड जो जनजाति थी वो बाद में इतनी पावरफुल हो चुकी थी, इन्होंने अपना एम्पायर खड़ा कर लिया था, है ना। अब मैं आपको पूरा का पूरा डायग्राम बनाऊँगा वो उसका, मतलब कि पूरा इसमें क्रोनोलॉजी बताऊँगा, कौन सा राजा क्या हुआ, कैसे उसने शादी की, कहाँ की, तो उससे आपको अच्छे से समझ आएगा कि कितना पावरफुल हो गया था ये राज्य। हाँ हाँ हाँ, मतलब मैंने आपको बताया ना कि जैसे ही, मतलब कि ये इतने पावरफुल हो गए थे, इनके पास इतना पैसा, बड़ा स्टेट हो गया था कि जब इन्होंने ब्राह्मणों को ही देना शुरू कर दिया अनुदान, लैंड्स एटसेट्रा, तो ब्राह्मणों ने ही इन्हें, अब जैसे मैंने आप लोगों को बताया भी था, एक हिरण्यगर्भा प्रोसेस होता था, हिरण्यगर्भा प्रोसेस जिसे हम बोलते थे गोल्डन वोम। उसमें क्या होता था, एक गैर क्षत्रिय को भी हवन प्रोसेस के द्वारा ब्राह्मण की सहायता से क्षत्रिय घोषित कर दिया जाता था कि अब ये क्षत्रिय है। तो मतलब ऐसे ही कुछ इनके साथ हुआ। मतलब जैसे जैसे जितने पावरफुल होते गए तो ब्राह्मणों ने जातियों का दर्जा देना शुरू कर दिया आगे चल के, जो मैंने अभी आपको समझाया था, बदलती जातियाँ, है ना? समझ आया ना? ठीक है तो अब ये हो गया बरहोत वगैरह यहाँ तक आ गया। अब देखो, हो गया ना, बना लिया ना आपने? यहाँ का एक रीजन था गढ़कटंगा। आपने कहानी भी सुनी होगी महारानी दुर्गावती की। पता है आप लोगों को महारानी दुर्गावती के बारे में? जब मुगल्स के टाइम में मुगल्स ने उस पर अटैक किया था तो वो अकेली ऐसी औरत थी जो लड़ी थी और युद्ध में मारी गई थी अपने बेटे के साथ में, है ना? तो गढ़ कटंगा क्षेत्र पड़ता है इसमें, गोंड जनजाति का गढ़ कटंगा। ठीक है तो इसमें क्या हुआ था? इसमें जो राजा था, राजा का नाम था इनका राजा अमनदास। राजा अमनदास। इसने उपाधि धारण करी थी संग्राम शाह की, संग्राम शाह। देखो ये उपाधि धारण करने लग रहे हैं अब मतलब इतने पावरफुल हो चुके हैं। अब इन्होंने उपाधियाँ धारण शुरू करनी, शुरू कर दी है। संग्राम शाह, ठीक है, संग्राम शाह की इसने उपाधि धारण करी थी। राजा अमनदास हाँ राजा अमनदास, ठीक है। फिर अगला हुआ राजा दलपत शाह। इसके साथ क्या खासियत थी? इसके साथ खासियत ये थी, दलपत शाह के साथ क्या खासियत थी, इसने जो अपने वैवाहिक संबंध है वो राजपूत घराने के साथ बनाए। वैवाहिक संबंध राजपूतों से बनाए, ठीक है, हैं? हाँ। <laughs> ठीक है।
लेकिन जो इसकी डेथ थी वो बहुत जल्द हो गई, है ना, आकस्मिक मृत्यु हो गई इसकी। और जो इसकी शादी हुई थी वो हुई थी रानी दुर्गावती से। जो इसकी वाइफ थी, है, आकस्मिक, आकस्मिक मतलब कि अचानक एकदम से अकाल मृत्यु। जो इसकी वाइफ थी वो थी रानी दुर्गावती, रानी दुर्गावती, ठीक है। ये थी इसके महोबा चंदेल वंश की राजकुमारी है, है ना, महोबा चंदेल वंश की राजकुमारी, ठीक है, चंदेल वंश की राजकुमारी थी ये। मतलब आप यहाँ से देख सकते हो कि इसने उपाधि धारण करी संग्राम शाह की, ये है तो जनजाति पर पावरफुल इतनी हो चुकी है, इसने उपाधि धारण करी संग्राम शाह की। फिर इसका जो आगे इसका उत्तराधिकारी हुआ दलपत शाह, इसने वैवाहिक संबंध बनाए राजपूतों के साथ, है ना, महोबा चंदेल वंश की राजकुमारी से शादी करी इसने रानी दुर्गावती से, है ना। मतलब कि हम क्या देख रहे हैं आगे, मतलब अब इनके बीच में वैवाहिक संबंधों की भी स्थापना होनी शुरू हो गई है, है ना। मतलब इनके बीच में जो कनेक्शंस थे वो अब पॉलिटिकल से मतलब कि आपस में भी कनेक्शन होने शुरू हो गए हैं। एक तो होते पॉलिटिकल कनेक्शन बस, ठीक है। तो मतलब हमें यहाँ से पता चलता है धीरे धीरे जो थी इनकी आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति, इनकी पावर ये धीरे धीरे बढ़ रही थी। क्या ये ये महोबा, महोबा, महोबा चंदेल वंश की राजकुमारी। हम्म, हाँ, दलपत शाह, ये राजा अमनदास, राजा, राजा अमनदास का वो था, क्या बोलते हैं इसको, इसका उत्तराधिकारी। हाँ, क्या, हाँ, महोबा चंदेल वंश की राजकुमारी। और फिर इससे अगला हुआ है वीर नारायण।
लिख लिया आप लोगों ने? है? मतलब आप लोगों ने क्या क्या चीज़ नोटिस करी इनमें? गोंड जनजाति में क्या चीज़ नोटिस करी? एक छोटे सिंपल शब्दों में मुझे समझा के दिखाओ ये, बस। मैं समझ जाऊँगा कि आप लोगों को समझ आ गया। मतलब अन्य जनजातियों से गोंड जनजाति में क्या फ़र्क महसूस किया आपने? हम्म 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 हाँ हम्म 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 हाँ हाँ हम्म हम्म हाँ हाँ मतलब यही है इसका मतलब जो आपने कहा बिल्कुल सही कहा है। इनका कारण सिर्फ़ इतना था कि ये अपने आप में इतने पावरफुल हो चुके थे कि आगे चल के जैसे इन्होंने ब्राह्मण्स को अनुदान भी दिए, लैंड्स दिए, तो ब्राह्मणों ने भी आगे चल के इनके इसको डेवलपमेंट्स को देखकर, इनकी पॉलिटिकल अलायंसेस वगैरह को देखकर, इनको आगे चलकर शेड्यूल ट्राइब से निकाल के एज ए राजपूत सब कैटेगरी में इनके अंदर इनको रख दिया। है ना? मतलब हम इसमें देख रहे हैं कि कैसे आगे जैसे भी कोई ट्राइब मज़बूत हुई, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ट्राइब नहीं रही, वो आगे चल के कास्ट में भी कन्वर्ट हुई है। जैसे हमने अभी पीछे देखा सुनार, लोहार वगैरह ये सब, जैसे जैसे समाज की मांग बढ़ी, प्रोडक्शन की मांग बढ़ी, तो ब्राह्मणों ने भी क्या देखा कि अच्छा अब इनके पास इतना पैसा हो गया है कि ये मुझे दे सकते हैं कुछ, ब्राह्मण को पैसे दे सकते हैं, है ना? मतलब मुझसे अनुष्ठान करवा सकते हैं। जब तक उसे लगता था कि ये तो गरीब है, इनके पास कुछ नहीं है देने लायक मुझे, तब तक उन्होंने उन्हें इग्नोर किया कि इनसे क्या ही लोगे, इन्हें साइड रखो। जब उन्हें लगा कि हाँ इनके पास तो अब आ गया है भाई, ठीक ठाक आ गया है, तो उन्होंने सोचा अब इन्हें आप कैटेगरी में ले आओ। ठीक है, मतलब सीधी बात यह है कि किस तरीके से परिवर्तन आए समाज में, है ना, समाज में, सब कैटेगरीज में, कैटेगरीज में, शेड्यूल ट्राइब से कास्ट में किस तरीके से परिवर्तन आए, ये चीज हमने यहाँ जानी है।
वर्ण थे, जातियाँ नहीं थे, वर्ण वर्ण थे। वर्ण के अंदर सब कैटेगरीज भी होती थी, है ना। अब जैसे क्षत्रिय है, अगर हम आज के परिप्रेक्ष्य में देखें तो अगर हम जिस टाइम मराठों का उदय हो रहा था, मराठों का उदय माना जाता है किनसे? मराठों का उदय माना जाता है एज ए वैश्य जाति से, वैश्य जाति से मराठों का उदय माना जाता है। लेकिन उनके वर्क कल्चर को देखते हुए, उनकी मतलब कि वो टैक्टिक्स को देखते हुए, किस तरीके से उन्होंने वॉर को किया, कैसे वे इतने पावरफुल बने, उनको किस कैटेगरी में डाल दिया गया? उनको डाल दिया गया क्षत्रिय। क्षत्रिय कौन होगा? जो भी युद्ध करेगा। राजपूत युद्ध करते थे, क्षत्रिय, ठीक है। जाटों ने युद्ध लड़े हैं, क्षत्रिय, ठीक है। मराठों ने युद्ध लड़े हैं, क्षत्रिय। सिख्स ने युद्ध लड़े हैं, क्षत्रिय। मतलब जो भी युद्ध करेगा करेगा वो क्षत्रिय। ये कास्ट हो गई और क्षत्रिय वर्ण हो गया, है ना, ठीक है ना। आ गया ना आप लोगों को समझ में। अब अगला हेडिंग डालो, अहोम। अहोम समझ तो करवाया है, कुछ भी ऐसा तो नहीं रहा ना कि जो आपको लोगों को समझ ना आया हो, नींद नाम तो नहीं आया। लिखो, पॉइंट डालो, लिखिए। अहोम लोग तेरहवीं सदी में आकर ब्रह्मपुत्र घाटी में में बसे। और बेसिकली जो अहोम लोग थे, एक लिख लो आप ऊपर स्टार डाल के, अहोम लोग थे जो उनका मतलब जहाँ से उनकी वो हुई है, उदय हुआ है, अहोम लोग जाने जाते हैं म्यांमार से, वे आए थे भारत में, म्यांमार से, और म्यांमार से आकर ब्रह्मपुत्र घाटी में बस गए थे। उन्होंने भूया भूया या भूया, ये चंद्र बिंदु है आप, भूया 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 भूस्वामी लोगों की पुरानी राजनीतिक व्यवस्था, भूस्वामी लोगों की पुरानी राजनीतिक व्यवस्था।
का दमन करके नए राज्य की स्थापना की, नए राज्य की स्थापना की। 1523 में 1523 में चूटियो चूटियो। है? <laughs> उन्होंने चूटियो व 1581 में कोच हाजो कोच हाजो कोच हाजो कोच हाजो को हराकर अपने साम्राज्य में मिला लिया। बस थोड़ा सा और रह रहा है, एक पैरा और है बस। और 1530 में आग्नेय अस्त्रों का प्रयोग किया, 1530। हाँ, और 1530 में आग्नेय अस्त्रों का प्रयोग किया, मतलब गोला बारूद। और नेक्स्ट पॉइंट डाल लो स्टार करके। सोलह सौ बासठ में, सोलह सौ बासठ में मीर जुमला के नेतृत्व में, मीर मीर जुमला जुमला जुमला, मीर जुमला के नेतृत्व में अहोम राज्य पर हमला किया गया, लेकिन मुगल ज्यादा समय तक नियंत्रण स्थापित नहीं रख सके। हमला किया गया लेकिन मुगल ज्यादा समय तक नियंत्रण स्थापित नहीं रख सके।
ज़्यादा समय तक नियंत्रण स्थापित नहीं रख सके। और अगला पॉइंट लिख लीजिए, छोटा सा पॉइंट है कि इनकी उसमें है ना, अहोम जनजाति में जनगणना भी करवाई जाती थी। जनगणना करवाई जाती थी, उसका कारण था जनगणना करवाने का कि जो डेंस क्षेत्र है ना, उन क्षेत्र से लोगों को निकाल के कम पॉपुलेशन वाले क्षेत्रों में भेजना, ठीक है? सेंसस, ठीक है? और मतलब कि जो वहाँ से वो निकालने, क्या बोलते हैं, मजदूर और मजदूरों को कहा जाता था pike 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 pike, P I K E, pike, ठीक है? यहीं हो, ठीक है? कुछ डाउट हो, कुछ भी हो, आ जाओ आप।